Hello friends, welcome to Techno Sajid. आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपने अपने कंप्यूटर से कोई फाइल गलती से डिलीट कर दिया, यहाँ तक कि आपने उसको रिसाइकल बिन से भी डिलीट कर दिया, तो भी आप उस फाइल को वापस ला सकते हैं। या फिर अगर हम पेन ड्राइव या फिर मेमोरी कार्ड की बात करें तो उसमें तो नॉर्मली रिसाइकल बिन होता नहीं है, तो उसमें से भी अगर आपने कोई फाइल गलती से डिलीट कर दिया तो भी आप उस फाइल को वापस ला सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, मैं आज आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूँ। और हाँ, इसके लिए आपको एक software डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी जिसका डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद उस फाइल को वहां से डाउनलोड कर लीजिए और इस वीडियो को देखते रहिए कि कैसे ये सब करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं laptop में पेन ड्राइव इंसर्ट कर लेता हूँ। तो ये हमारा पेन ड्राइव यहाँ पे ओपन हो गया। अब मैं यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करके रखा हुआ ऑलरेडी, जिसका साइज है 1.27 GB और इसके अंदर क्या क्या है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक PDF file है, एक वीडियो फाइल है और एक फोल्डर भी है इसके अंदर, और इस फोल्डर के अंदर एक वीडियो फाइल है और एक इमेज फाइल है। तो इसको अभी मैं मूव कर रहा हूँ पेन ड्राइव के अंदर। तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, तो ये ख़त्म होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये फाइनली यहाँ पे मूव हो गया है। अब मैं इसको डिलीट करने वाला हूँ, ठीक है। तो ये पेन ड्राइव अभी पूरा डिलीट हो गया है, ठीक है। तो अब मैं जिस software की बात कर रहा था, जिस software की मदद से आप इसको recover कर सकते हैं, तो आप वो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं डाउनलोड कर चुका हूँ। तो ये है वो software जो इस तरह से आपको दिखता है। तो यहाँ से पहला वाला जो ऑप्शन है डिलीटेड फाइल रिकवरी, अगर आपने कोई फाइल डिलीट कर दिया और उसको आप recover करना चाहते हैं तो आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। या फिर अगर आपने पूरा पेन ड्राइव फॉर्मेट कर दिया तो आप ये कंप्लीट रिकवरी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको पार्टीशन रिकवरी चाहिए तो आप ये वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फाइल डिलीट किया था, तो मुझे यहाँ पे डिलीटेड फाइल रिकवरी पे जाना पड़ेगा। यहाँ से मैं सारी टाइप्स की फाइल जो डिलीट हो चुकी है वो मैं recover करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे ऑल टाइप्स सिलेक्ट कर दिया। तो यहाँ से अब नेक्स्ट करूँगा। तो यहाँ पे कौन सी ड्राइव पे या फिर पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड जो भी है जिससे आप डिलीटेड फाइल को recover करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे जो मेरा पेन ड्राइव है 32 GB का, उसमें से डिलीट किया था, तो मैं उसको यहाँ पे चूज़ करता हूँ और उसको बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देता हूँ। तो ये कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टेस्ट फोल्डर है और यहाँ पे अगर एक्सपेंड करूँ तो एक न्यू फोल्डर भी था जो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। तो यहाँ पे मेरा जो पूरा फोल्डर है वो मैं recover करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे टिक दे देता हूँ। तो ये पूरा सब कुछ सिलेक्ट हो गया। अभी यहाँ पे recover ऑप्शन है, यहाँ पे recover पे क्लिक करना होगा। यहाँ से आपको दिखाना होगा ये जो फाइल्स है आपको कहाँ पे सेव करना चाहते हैं। तो मैं desktop पे सेव करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे desktop सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे desktop का जो लोकेशन है वो यहाँ पे आ गया। तो अभी यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करना होगा।
तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि जो फोल्डर मैंने डिलीट किया था उसका साइज़ था 1.27 GB, जो कि काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि 1.27 GB और रिकवर्ड डेटा साइज़ यहाँ पे दिखा रहा है कितना साइज़ का डेटा आपको recover हो चुका है, और यहाँ पे दिखा रहा है कि कितना टाइम ऑलरेडी हो चुका है, और यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि कितना टाइम अभी बाकी है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ और डिटेल्स मिल जाता है कि अभी कौन सा फाइल recover हो रहा है या फिर कितना फाइल्स recover हो चुका है और कितना फाइल्स recover टोटल होना है। तो सब कुछ आपको यहाँ पे डिटेल्स में मिल जाता है। और ये 1.27 GB के हिसाब से ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है, क्योंकि नॉर्मली जो अगर हम लोग कुछ कॉपी भी करते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये काफ़ी जल्दी से हो रहा है, तो मैं इसको स्किप नहीं कर रहा हूँ, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो अभी ये कंप्लीट हो गया है। All files are recovered successfully, total recovered files 4। तो ये क्रॉस कर देता हूँ और यहाँ पे अगर desktop पे हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे ये वाला नया फोल्डर आ गया जिसका साइज़ 1.27 GB की ही है। तो यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे टेस्ट जो फोल्डर पहले था वही है। उसके बाद यहाँ पे जो PDF file है या फिर यहाँ पे जो वीडियो फाइल है, यहाँ पे जो फोल्डर है उसके अंदर जो वीडियो फाइल है या फिर जो इमेज फाइल थी, सब कुछ यहाँ पे सेम टू सेम आ गया। तो ये बहुत ही आसानी से अपनी डिलीट की हुई डेटा हम लोगों को वापस मिल सकता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे डिलीट की हुई फाइल को आप recover कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और आप सेम प्रोसीजर फॉलो करके दूसरा ऑप्शन चूज करके आप फॉर्मेट की हुई फाइल को भी recover कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है फॉर्मेट की हुई फाइल को ढूंढने में, तो इसलिए मैं उसके एग्जाम्पल नहीं दे पाया। लेकिन प्रोसीजर सेम है, आप कोशिश कीजिए। अगर आपको कहीं पर भी कोई भी problem हो तो आप कॉमेंट बॉक्स पे कॉमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे फेसबुक पेज पे भी बोल सकते हैं, या फिर मुझे ईमेल पे भी आप बोल सकते हैं अगर आपको कोई problem हो तो TechnoSajidHelp@gmail.com इस ईमेल एड्रेस पे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए, और अगर कोई problem है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट डेफिनेटली करिए, और इस चैनल को आप subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो thank you so much for watching. आप सब लोग अच्छे रहे, स्वस्थ रहे and always be happy and keep smiling. Thank you.